Nitya Technology Advanced Chip Level Laptop Repair Training Institute.
तो मैं आप लोगों से एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि इसमें रेगुलेटर को जो इनेबल दिया गया है, तो इसको इनेबल से स्विच क्यों कराया गया?
पानी देना है।
इस पॉइंट पे डायरेक्ट सप्लाई क्यों नहीं दिया गया? कोई बता पाएंगे कि यहाँ पे इसको इनेबल की मदद से यहाँ पे पाँच वोल्ट ऑलवेज है, यही पाँच वोल्ट को आगे पास आउट किया गया, लेकिन उसके लिए एक इनेबल का इस्तेमाल किया गया। अगर इसको अगर हम डायरेक्ट कर देते हैं तो डायरेक्ट में क्या परेशानी हो सकती है, या डायरेक्ट क्यों नहीं किया गया?
क्योंकि पावर एडाप्टर लगाते से यूएसबी ऑन हो जाएगा।
हाँ, वो हाँ, इसीलिए एडेप्टर नहीं, एडेप्टर लगाएं, बैटरी लगाएं, कुछ भी लगाएं, आपका यूएसबी ऑन हो जाएगा।
सिक्योरिटी पर्पस। हाँ, ऑटोमेटिक वो बैटरी ड्रेन करेगा।
हाँ, तो इसी वजह से हर पार्टिकुलर सेक्शन में, मतलब ये भी एक तरह से स्विच का ही काम कर रहा है कि जब आपको जरूरत होगी तो ही यूएसबी को सप्लाई मिलेगा, और नहीं तो laptop आपका बंद है तो फिर उसको यूएसबी की सप्लाई देने की कोई जरूरत नहीं है, तो यूएसबी का सप्लाई कट ऑफ रहेगा। ठीक है, तो जो लोग ये कहते हैं कि हम लोग जंपर मार देते हैं, तो जंपर मारने पे क्या होता है कि मान लीजिए उस सिस्टम में जितने भी डिवाइसेस लगे हुए हैं जो यूएसबी से ऑपरेट होता था, सारे डिवाइसेस पे पावर जाता रहेगा, जिसकी वजह से कस्टमर भी कंप्लेन कर सकता है कि हम laptop ऑफ कर देते हैं फिर भी हमारा लाइट जलता ही रहता है, माउस चलता ही रहता है, मतलब माउस के अंदर की जो लाइट जलती है या उससे रिलेटेड जो भी यूएसबी कुछ भी डिवाइसेस लगाए हैं वो सारा चलता ही रहेगा, जिसकी वजह से बैटरी भी प्रॉब्लम क्रिएट, उसका ड्रेन ज़्यादा करेगा और उसका सिस्टम भी परमानेंट ऐसा लगेगा जैसे कि ऑन है। तो इसलिए स्विच को बाईपास करने से पहले उसकी निगेटिव रिजल्ट के बारे में सोच लेना जरूरी है कि उसको नहीं रहने से क्या प्रॉब्लम हो सकती है हमारे को।
जी सर।
ठीक है सर, आगे कंटिन्यू कीजिए।
अब हम आते हैं डेटा और क्लॉक पे, कि डेटा और क्लॉक जिसके बारे में हम इतनी बात करते हैं कि भाई सेंटर में डेटा क्लॉक है, तो वो आता कहाँ से है। जैसे अभी हमने बताया कि इसका कंट्रोलर जो है स्टार्टिंग में मैंने बताया था आईसीएच पीसीएच के अंदर होता है। तो आप देखो यूएसबी, ये हमारी आईसीएच है और ये यूएसबी, इसके अंदर इतने सारे यूएसबी लगे हुए हैं। यूएसबी पॉजिटिव, यूएसबी पी जीरो नजर आ रहा है ना सबको क्लियरली?
मतलब नाइन टोटल दस यूएसबी लगा हुआ है इसमें।
you हाँ, अब काउंट कर ले, नेगेटिव पॉजिटिव एक पेयर हो गया, ठीक है ना, नेगेटिव पॉजिटिव से एक पेयर बन गया हमारा।
हम्म।
तो यूएसबी पी जीरो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन, तो जीरो से शुरू हुआ तो टेन यूएसबी इसके अंदर कंट्रोलर्स टेन यूएसबी की है, ठीक है। उसमें से इन्होंने क्या किया हुआ है हम देखते हैं।
यूएसबी जीरो मतलब एक यूएसबी पेयर को पकड़ते हैं और उसके सिग्नल को देखते हैं कि वो गया कहाँ पे, कहाँ यूज्ड है। जैसे इन्होंने आगे लिखा हुआ है कि यूएसबी वन पोर्ट पे इसके नेगेटिव पॉजिटिव को यूज किया हुआ है। Let us search, यहाँ पर सर्च किया था, एक इसने यहाँ बता दिया और दूसरा इसने बताया यहाँ पर है। यहाँ पर क्या है आगे, ये एक रजिस्टर है, पैड, नाम चेंज हो गया। अब ये ना सोचना यार इससे सर इसके आगे गया कहाँ आगे, तो ट्रैक वही है, यूएसबी पी जीरो ट्रैक वही है, बीच में एक रजिस्टर लगा जीरो ओम का, जीरो आर बोले तो जीरो वैल्यू, और ये पैड है एक्चुअली। रजिस्टर का सर ने आपको स्टार्टिंग में बताया ना, एक तो जिगजैग फॉर्म में होगा, एक सीधे फॉर्म में होगा, तो है ही रजिस्टर है, ट्रैक वही है, नाम चेंज हो गया। अगले नाम को सर्च कर लो तो आप ये लेके चलो कि आप उसी को सर्च कर रहे हो पहले वाले को ही। कॉपी पेस्ट, यहाँ पर सर्च किया तो यहाँ पर बता दिया, दूसरा इसने बताया इस जगह पे। एचडीएमआई पे इसलिए गया हुआ है
और एच डी एम आई के अंदर यूएसबी भी है।
क्यों, हाँ एचडीएमआई के अंदर जो एचडीएमआई का पोर्ट होगा ना इस मदरबोर्ड के अंदर, नीचे एचडीएमआई होगा, उसके ऊपर यूएसबी का पोर्ट लगा होगा, ठीक है।
हम्म।
दो पोर्ट्स में आते हैं ना कई कई मदरबोर्ड्स में,
हाँ हाँ, एक ही जगह पे दो पोर्ट्स होते हैं।
हाँ नीचे कई बार ई साटा होता है, ऊपर दूसरा होता है, क्योंकि जगह कम होती है मदरबोर्ड में, तो मदरबोर्ड डिजाइनर थोड़ा सा इस तरीके से बना देते हैं कि मदरबोर्ड बड़ा भी ना हो, कॉम्पैक्ट भी रहे, थोड़ा सा उठा देते हैं। आपको कोई लेना देना नहीं है कि आगे कहाँ जा रहा है, आपने टेक्नोलॉजी पढ़नी है यूएसबी की कैसे काम करती है, ठीक है। आप देखोगे इस तरफ यूएसबी पोर्ट है और इस तरफ क्या है, इस तरफ हमारा एचडीएमआई पोर्ट है और इस तरफ हमारा यूएसबी पोर्ट है। कैसे? ये देखो पांच वोल्टेज, यूएसबी पॉजिटिव और नेगेटिव और ग्राउंड, यही तो है। बोलो बोलो बोलो,
हाँ यही है।
किसी स्टूडेंट को समझ आ रहा है? देखो वही है ना, एक तरफ एचडीएमआई है, उसको छोड़ो एचडीएमआई को, यूएसबी की बात कर रहे हैं तो यूएसबी में चार ही पॉइंट है, तो
सर जी सर।
जी सर।
यूएसबी पांच voltage, five volt underscore USB two underscore S three, ठीक है, एस थ्री बोले तो इसमें एस थ्री से बनती होगी, और यूएसबी नेगेटिव पॉजिटिव और ग्राउंड, और ये बाहर का जैक, उनके सबके ग्राउंड को इन्होंने जोड़ के बता दिया कि ये ग्राउंड है, तो चार पॉइंट हो गए ना।
जी सर।
तो ठीक है, तो ये यूएसबी जो हमने पहला सर्च किया था वो वहां से पीसीएच आईसीएच से हमने देखा था कि वायर्स जो यूएसबी जीरो है उसकी दोनों पॉजिटिव नेगेटिव इधर आ रही है, यूएसबी जीरो की, ये वाले की, है ना,
यस। जी सर।
इसी की निकली थी, आगे जाके नाम चेंज हो गया था एक रजिस्टर के कारण।
Yes sir.
ठीक है, तो इसके अंदर इस तरीके से कितने सारे हैं, न्यू कार्ड है, उसके ऊपर भी इन्होंने, ये तो पर्टिकुलरली यूएसबी ही था इसलिए यूएसबी कनेक्टर पर ही, मतलब एचडीएमआई कनेक्टर पे गया, लेकिन वहां पर यूएसबी कनेक्टर भी था इसलिए यूएसबी पे गया। अब ये न्यू कार्ड पर भी जा रहा है, न्यू कार्ड बोले तो हमारा जो कार्ड रीडर वगैरह जो भी होता है, ठीक है, उस पर इन्होंने इस पर्टिकुलर यूएसबी के इन दोनों डाटा क्लॉक सिग्नल्स को यूज किया हुआ है। इसको सर्च करते हैं हम। अभी हम ये भी देखेंगे कि अगर ये यूएसबी 1 जो बंद हो जाए तो पर्टिकुलरली ये यूएसबी 1 ही बंद होगा, पूरा यूएसबी बंद नहीं हुआ तो खाली यूएसबी 1 ही बंद हुआ है तो क्या दिक्कत है, वो हम आगे बातें करेंगे। या पूरा कंप्लीट USB Section ही बंद हो गया तो हम अलग बात करेंगे, ठीक है। फिलहाल आपने ये देखी एग्जांपल कि यूएसबी 1 हमारा एक पर्टिकुलर यूएसबी पे पोर्ट पे गया, जिसके लिए इन्होंने USB P, USB P 0 negative, USB P 0 positive के पेयर को यूज किया। फिर उन्होंने यूएसबी पी 1 नेगेटिव और 1 पॉजिटिव को यूज किया इन्होंने न्यू कार्ड के लिए।
पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे।
तो इसको आप सर्च करेंगे सेम तरीके से, यहां से गया, कहां पर उन्होंने लिखा था न्यू कार्ड पे जाएगा, तो ये सीधा गया न्यू कार्ड पे, 2 और 3 नंबर पिन पे। हमारा वाईफाई कार्ड, ये थोड़ा बहुत नाम चेंज करते रहते हैं तो इतना पुराना बोर्ड हो गया तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो वाईफाई कार्ड के ऊपर हमारा न्यू कार्ड भी लगता है, वाईफाई कार्ड भी लगता है, अलग अलग तरीके से कार्ड्स आते थे उस टाइम में। तो यूएसबी के जो सेंटर वाले दोनों पिन थे वो इन इस इस पे यूज हुए हैं, ठीक है। ये यूएसबी कनेक्टर नहीं है, लेकिन अगर ये सिस्टम बंद हो जाता है तो हम एक बारी इन दोनों पॉइंट्स को भी चेक करेंगे। अगर ये दोनों पॉइंट शॉर्ट हो जाते हैं, शॉर्ट हुए पड़े हैं, तो हम एक्चुअली इस कंक्लूजन पे निकल सकते हैं कि यार ये पर्टिकुलर पॉइंट्स खराब हुए हैं तो इट मींस ये आईसीएच से निकले हैं और ये पर्टिकुलर पॉइंट खराब हुए हैं। या इस टाइम हम यूएसबी पोर्ट नहीं कर रहे, यही मैं स्टार्टिंग में कह रहा था, आपने सिर्फ यूएसबी पोर्ट्स को नहीं समझना, यूएसबी टेक्नोलॉजी कहाँ कहाँ यूज हुई है उन सबको आपने क्लियर करना। अगर ये पर्टिकुलर दोनों यूएसबी पॉइंट्स में से एक भी शॉर्ट हो जाता है या एक भी इंपिडेंस चेंज कर दे, इन दोनों का अगर मल्टीमीटर से इंपिडेंस देखोगे तो ऑलमोस्ट सेम होता है, मतलब सेम ही होता है। लेके चलो आप अगर सपोज एक का इंपिडेंस फॉर एन एग्जांपल 400 आ रहा है, यूएसबी पी नेगेटिव का इंपिडेंस 400 आ रहा है और यूएसबी पी पॉजिटिव का सिग्नल आ रहा है 150, शॉर्ट को छोड़ो 150 आ रहा है, दोनों में कितना फर्क आ गया? यहीं पर आपका शक शुरू हो जाएगा कि भैया ये तो खराब है ही है, चाहे कुछ भी हो जाए ये पर्टिकुलर दो पॉइंट खराब ही हैं। मैं इस चीज की गारंटी देता हूं, ये आपने अपने अंदर मान लेना कि इन दोनों का इंपिडेंस सेम आता है तो सेम ही आना चाहिए। ये हमने पढ़ा हुआ है, हमको कंफर्म है।
ठीक है। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो आप सपोज किसी बोर्ड laptop आया, उसने बोला सर वाईफाई नहीं चल रहा यार मेरा, लगाता हूं तो बंद हो जाता है, laptop ही बंद हो जाता है या laptop हैंग हो जाता है। तो उस केस में आप सारे सेक्शंस को तो देखोगे, ये सारे सेक्शन हम बाद में पढ़ेंगे, पीसीआई एक्सप्रेस वगैरह कैसे काम करते हैं और ये एसएमबी डाटा सीरियल ये वगैरह कैसे काम करता है और एसएमबी बस डाटा और एसएमबी बस क्लॉक वगैरह कैसे काम करती है, ये अलग चीज है। ये तो हम हमने करना तो सब कुछ ही चेक होता है, लेकिन कुछ भी तो खराब हो सकता है, तो आपको प्रिपेयर होना चाहिए ना। अगर ये पर्टिकुलर चीज खराब है और इसको ये चीज है टेस्ट करने का तरीका है, तो मैं श्योर हूँ कि यही खराब है। तो इस केस में इन्होंने यूएसबी की जो आठ दस पोर्ट थे उनके पास, कंट्रोलर्स थे उसके अंदर, तो उन्होंने उसमें से एक को यूज किया हुआ है इस कार्ड के ऊपर, ठीक है। तो इस कार्ड के ऊपर अगर ये पॉइंट्स खराब हैं, शॉर्ट हैं, चलो मैंने बताया अभी कि एक का वैल्यू लो है या एक ओपन आ रहा है, तीन चीजें हो सकती हैं। या तो ओपन आएगा, आ ही नहीं रहा कुछ, इट मीन्स ट्रैक ब्रेक हो चुका है, आईसीएच से इस पर्टिकुलर पॉइंट के बीच में ट्रैक ब्रेक हो चुका है। या शॉर्ट आ रहा है, शॉर्ट आ रहा है तो या तो इस कनेक्टर की तरफ से कुछ क्या पता वो फिजिकली डैमेज हो गया हो, टच हो रही हो ग्राउंड से पिन, या फिर हंड्रेड एंड टेन परसेंट है भैया जब शॉर्ट है रास्ते में कुछ है नहीं, कोई कैपेसिटर नहीं है रास्ते में, कोई कुछ नहीं है, कनेक्टर सही है, तो अल्टीमेट ऑब्वियस सी बात है कि आईसीएच से ही दिक्कत है, पीसीएच से ही दिक्कत है। श्योर हो गए ना आप, आप श्योर हो गए। अब उसके बाद कार्ड लगाने पे जो हैंग हो रहा है, लैग हो रहा है, आप कस्टमर को साफ कह सकते हो कि भाई साहब इसके दो ही ऑप्शन है आपके पास, या तो आप कार्ड लगाओ, एक्सटर्नल कार्ड लगा लो वाईफाई का जो यूएसबी वाला आता है, अगर वो यूएसबी पॉइंट सही है बाकी तो या तो उससे आप काम चला लो, नहीं तो भाई साहब ये या तो आप इसकी आईसीएच चेंज करवाओ जो अगर आप कर सकते हो, पीसीएच चेंज कर सकते हो, नहीं तो मदरबोर्ड चेंज कराओ। आपको अब क्लियर हो गया कि भैया इनके अलावा कुछ है नहीं है, मैं वही मगजमारी करके मेरे को कुछ मिलना नहीं है। तो कस्टमर को एकदम सटीक आंसर दोगे, कस्टमर को भी समझ आएगी और आपको भी कॉन्फिडेंस होगा। और उसके बाद अगर आपने इसका आईसीएच या पीसीएच जो भी बोर्ड होगा वो चेंज की और कंफर्म चेंज की, उसका एक अलग प्रोसेस है, वो एक अलग क्लास है या वो एक अलग तरीका है कि किस कितने टेम्परेचर में परफेक्ट लगे, आपको खुद पता होगा ये एकदम परफेक्ट लगी। और कंपनी का मदरबोर्ड साल में खराब हो सकता है, लेकिन मैंने लगाई आईसीएच या पीसीएच, ये दो तीन साल से पहले खराब नहीं होगी। इतना आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए, अपनी परफेक्शन इतनी होनी चाहिए आपके अंदर। तो इस तरीके से यूएसबी का सेकंड जो कंट्रोलर था उन्होंने यहां पर यूज किया। समझ आया?
जी सर।
समझना पड़ता है, बिल्कुल ही खीर खिचड़ी बना के, बिल्कुल ही खिचड़ी बना के मुंह में नहीं डाली जा सकती। कुछ आपको खुद भी टेक्निकल होना पड़ता है कि हाँ यार बिल्कुल सही बोल रहे हैं सर कि यूएसबी टेन यूएसबी से है इसके अंदर, एक यूएसबी के जो डाटा क्लॉक था इन्होंने एक यूएसबी पोर्ट पे भेज दिया, एक यूएसबी के डाटा क्लॉक को उन्होंने न्यू कार्ड पे भेज दिया, तो इट तो तीसरे वाले के जो आगे के दो हैं उनमें से एक यूएसबी तो यूएसबी पोर्ट है, USB port two, USB port three, ये तो वही होंगे सेम यूएसबी वन की तरह।
वैसे ही होंगे ना?
एक क्वेश्चन था,
सेम होंगे।
बोलो बोलो जल्दी बोलो।
ये, ये न्यू कार्ड वाला जो है ये तो रेयरली यूज होता है, तो उसके कनेक्शन काट के इसके कनेक्शन दे सकते हैं वाईफाई पे?
हम्म हाँ दे सकते हैं, क्यों नहीं दे? यही तो मजा है। अब आपको समझ आ गई ना, ऐसी की तैसी कैमरा नहीं चल रहा, कैमरे की ट्रैक सपोज शॉर्ट आ रहे हैं, वहां से मारो काटो, बाकी laptop सही चल रहा है, बाकी यूएसबी सारे सही है। इट मींस पर्टिकुलरली एक यूएसबी खराब हुआ हुआ है, शुक्र है भगवान का कि पूरा USB Section नहीं खराब हुआ। वहां से ट्रैक काटो, न्यू कार्ड के कनेक्शन दे दो, वहां मिनी कार्ड के कनेक्शन दे दो, डॉक के दे दो। आपने खेल लिया सर्किट के साथ, आपको पता है यार यही है, मेरे को क्या लेना देना, उसका कंट्रोलर अंदर ऑन है, ऐसी की तैसी छोड़ना, हो गया ना काम निकल गया ना, laptop वापस आएगा ना कोई दिक्कत आएगी। ठीक है।
जी सर।
अच्छा वो यूएसबी पी फोर यहां से निकला था, P P four positive four, वहां से यहाँ आया, आगे कॉइल लगी हुई है, ठीक है, यहाँ से आया, एक यहाँ पर पैड भी लगा है, यहाँ से भी चले गया हो सकता है, यहाँ ये कॉइल लगी होगी, वैसे ये कॉइल नहीं लगी होगी इस बोर्ड में क्योंकि डी वाई लिखा है, डिडंट यूज्ड, मतलब कि ये वाला कॉइल यहाँ पर यूज नहीं की गई, यहाँ से ये सर्किट की आई, ये पर्टिकुलर सिग्नल आया और आगे जाके यूएसबी फोर पॉजिटिव के नाम से बन गया। ट्रैक सेम है, जंपर मार सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर शॉर्टिंग नहीं है तो जंपर मार सकते हो। वैसे इसमें शॉर्टिंग क्या होगी, ये तो खैर जीरो ओम का है और वैसे भी ये रेजिस्टेंस नहीं है, पैड है, तो अगर ब्रेक हो जाए तो जंपर मार सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर कॉइल भी लगी है, कॉइल ओपन होगी तब भी जंपर मार सकते हो, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। ये चीजें आप लिख सकते हो छोटी मोटी साथ में। कॉइल ब्रेक हो जाए तो कॉइल की ढूंढने के चक्कर में नहीं मारना, सीधा जंपर मारो, बिंदास चलाओ, कोई हैक नहीं होगा, कोई लैग नहीं होगा, कुछ नहीं होगा मदरबोर्ड में। अब यूएसबी पीपी फोर से यूएसबी अंडरस्कोर फोर पॉजिटिव बन गया, तो ये ट्रैक यहाँ से यहाँ चले गया। अब इसका नाम चेंज हो गया लेकिन ट्रैक सेम है, तो हमको इसको सर्च कर लेना कि आगे कहाँ गया। जैसे अभी हम कैमरा देख रहे थे, ऑब्वियसली बात है कैमरे पे ही गया होगा। ये कैमरा कनेक्टर है, ठीक है, कहाँ गया
जी सर।
देखो, ये लिखा हुआ है इस पे कैमरा लिखा है ना, ये कैमरा, ये पीछे कीबोर्ड है, कैमरा है।
जी सर।
देखो कितनी सारी पिन्ने हैं। और भाई आप पिन्नों को देख के कंफ्यूज नहीं होना आपने, यार इतनी सारी पिन्ने यूएसबी में तो चार ही पिन्ने होती हैं। अगर आप ध्यान से देखो तो पिन्ने चार ही यूज हुई हैं। एक देखो पहली न, ये छह नंबर पिन, पांच और सात तीनों जुड़ी हुई हैं, एक पिन हो गई ग्राउंड।
जी सर।
तीन नंबर पिन पे पांच वोल्टेज आ रही है, ये पॉजिटिव होगी।
जी सर।
और फिर चौथी नंबर पिन क्या है, क्रॉस है, ये यूज ही नहीं है, क्रॉस है मतलब यूज ही नहीं है, ये ओपन है। और तीन और अपनी दो और एक नंबर पिन पे हमारी यूएसबी फोर आ रहा है।
ठीक है। अब इन एनी केस आप चेक करते हो कैमरे को किसी laptop में, देखते हो यार ये यूएसबी 4 पे शॉर्टिंग आ रही है यार, आपके पास उसका सर्किट डायग्राम होना चाहिए और आप सर्च कर लो तो कि भाई मैं किसी और यूएसबी से चला दूंगा इसको।
जी सर।
तो कुछ नहीं करना है, काटो यहाँ से ट्रैक्स दोनों के, एक के नहीं, जब भी यूज होगा पूरा का पूरा पेयर ही यूज होगा। काटो, मारो जंपर दूसरे यूएसबी पे और कैमरा आपका ऑन। तो यूएसबी से आपने यूएसबी पोर्ट को ही नहीं रटते रहना बैठ के कि USB port is only USB. USB technology है जिसके अंदर उन्होंने हमको कुछ तो फैसिलिटी दी है कि कस्टमर खुद ही अपना बाहर का कोई कंपोनेंट बीच में लगाए और डिटेक्ट करा ले, और कुछ उन्होंने मदरबोर्ड के अंदर की चीजें यूज की हुई हैं।
जी
ठीक है, तो यूएसबी टेक्नोलॉजी को पढ़ना आपने, यूएसबी पोर्ट को नहीं पढ़ना।
जी।
और यूएसबी पोर्ट पे क्या क्या होता है हमने 5 वोल्ट तो डिस्कस कर ही ली है, देखते हैं आगे।
जी सर।
चलो इस तरीके से आप डिटेल में चेक कर लेना, किसी को कोई क्वेश्चन होगा। आवाज मेरी कट तो नहीं रही,
आ रही है सर।
क्लियर है? अब सपोज ये यूएसबी 1 हमारा सिग्नल एकदम ठीक है, सिग्नल बोले तो देखो सीआरओ पे अलग सिग्नल होते हैं, कंपोनेंट टेस्टर पे अलग सिग्नल होते हैं, और वैसे मैंने मल्टीमीटर से आपको बता दिया, बता दिया कि अगर दोनों का इंपिडेंस सेम है तो आप लेके चलो कि सिग्नल ठीक है, ये दोनों का इंपिडेंस सेम है तो सिग्नल ठीक है। ये यूएसबी 1 की बात एग्जांपल के तौर पे, सारे एक ही चीज है, किसी एक को पढ़ लो सारे वैसे ही काम करेंगे। यूएसबी 1 पे अगर हम देखते हैं कि सिग्नल सेम है दोनों के, तो सिग्नल बोले तो इंपिडेंस सेम है, तो हम ये मान के चलते हैं कि कनेक्टिविटी आईसीएच से लेके पर्टिकुलर यूएसबी पोर्ट तक, चाहे वो कैमरे में कहीं भी है, तो भैया सब कुछ ठीक ही है। लेकिन भाई साहब ये यूएसबी 1 नहीं चल रहा, 5 वोल्टेज भी सही आ रही है, कनेक्शन भी ठीक है, कोई शॉर्टिंग नहीं है, सिग्नल भी ठीक है, ग्राउंड भी ठीक है, लेकिन भाई साहब यूएसबी 1 नहीं चल रहा। अब ये, ये यूएसबी 1 पर्टिकुलर कैमरे पे यूज हुआ है, ब्लूटूथ पे यूज हुआ है, मिनी कार्ड पे हुआ है, लेकिन चल नहीं रहा भाई जिस पे भी यूज हुई है ये पर्टिकुलर दो ट्रैक्स। तो उस केस में हम यूएसबी जो आईसीएच है ना, जो हमारी पीसीएच आईसीएच कह लो, उसके अंदर हर एक कंट्रोल, जैसे मैंने बताया उसके अंदर बहुत सारे कंट्रोलर्स हैं, तो उन पर्टिकुलर कंट्रोलर्स के ये तो आउटपुट्स हैं, लेकिन इन आउटपुट्स को चलाने के लिए पीसीएच को या आईसीएच को पर्टिकुलरली सप्लाई भी मिलती है। वो सप्लाई जब तक नहीं मिलेगी तब तक वो पर्टिकुलर कंट्रोलर काम नहीं करेगा। पीसीएच को सिर्फ आरटीसी सेक्शन की सप्लाई मिलने से तो काम नहीं चलेगा ना, या उसको एक अपनी जो सप्लाई है 1.8, 1.5 कुछ भी उस पर्टिकुलर मदरबोर्ड में यूज हुई है उससे काम नहीं चलता। 1.05 यूज हुई है उससे उसके बाकी के काम होंगे। लेकिन जो ये कंट्रोलर्स है ना अलग अलग, साटा, यूएसबी या इसके अलावा कार्ड रीडर, अपना साउंड, इन सब की अपनी भी एक सप्लाई आती है।
ठीक है। और इसके अलावा यूएसबी के सेक्शन में खास तौर पे हर यूएसबी के लिए पर्टिकुलरली एक एक सप्लाई आती है। अब आप बोलोगे ठीक है सर, आपने बोला यूएसबी के लिए सप्लाई आती है, लेकिन अगर सपोज अभी हम बात कर ही रहे थे, अगर वो बंद हो जाए या उसमें आप हम बात करें कि वो खराब होती है, तो फिर तो सारा यूएसबी बंद हो जाना चाहिए था ना, पर्टिकुलरली एक नहीं बंद होना चाहिए था, फिर फिर पूरा पूरा USB section बंद हो जाना चाहिए था मदरबोर्ड के अंदर, ठीक है ना। तो टेस्टिंग मैं बता रहा हूँ, टेस्टिंग कैसे होगी इसमें। सबसे पहले हम चेक करते हैं यूएसबी की सप्लाई कहाँ से आती है और मदरबोर्ड में कैसे सर्च करेंगे यूएसबी की सप्लाई कि हम कंफर्म, ये उस केस में जिसमें पूरा का पूरा यूएसबी नहीं चल रहा, फिर उसके बाद हम इस पे भी आएंगे जो ऐसे जो जिसके बारे में मैंने बोला कि पर्टिकुलरली एक यूएसबी काम नहीं कर रहा। अभी हम बात करते हैं पूरा का पूरा यूएसबी काम नहीं कर रहा मदरबोर्ड में। जब पूरा यूएसबी नहीं काम कर रहा तो ये कैमरा शैमरा जहां जहां भी उस पर्टिकुलर मदरबोर्ड में जहां जहां भी यूज किया होगा यूएसबी को, वो, वो पर्टिकुलर चीजें नहीं चलेंगी। ये हमारी आईसीएच है, ठीक है। ये नंबर्स जो हैं आर सिक्स आर जो भी नंबर हैं, ये बॉल्स के नंबर हैं, इसके नीचे जो बॉल्स हैं, क्योंकि अगर ट्रैक्स होते या पिन्स होती तो उनका नंबर सिंपली न्यूमेरिकली होता है वन टू थ्री फोर हिसाब से। अगर ये ए ट्वेंटी टू इस तरीके से अल्फाबेटिक न्यूमेरिकल है तो बॉल्स वाली आईसी है, ठीक है। और इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर इन्होंने लिखा है आईसीएच एट, इसके अंदर लगी है पावर, कि इसके अंदर जो पावर के जितनी भी पावर्स आ रही हैं उनके बारे में इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर समझाया, ठीक है। तो इस पेज के ऊपर इन्होंने आईसीएच में पावर के बारे में समझाया इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर, ठीक है। अब हम देखते हैं, देखो इसके अंदर ये सर्च अपने आप हो चुका है पहले। ये सप्लाई आ रही है ना one D five V underscore S zero, one D को आप डी को आप डॉट मानना, डी से डॉट, ठीक है। One point five volt underscore S zero, S zero से आपको पता लग जाएगा जिन्होंने किया है और, और जिन्होंने नहीं किया है उनके बारे में यही है कि एस जीरो हमारी लास्ट वाली सप्लाई होती है जो सबसे लास्ट में बनती है। तो 1.5 वोल्टेज इस कैपेसिटर पे रास्ते में ये कैपेसिटर है और ये VCC USB PLL, VCC USB PLL supply ICH को जब तक नहीं मिलेगी, जब तक आईसीएच को वीसीसी यूएसबी पीएलएल पर ये 1.5 वोल्टेज नहीं मिलेगी, तब तक हमारा वो जो यूएसबी के पॉजिटिव नेगेटिव निकल रहे थे, वो जो कंट्रोलर है ना, पूरा का पूरा बंद रहेगा, <clears throat> पूरा का पूरा बंद रहेगा। तो आपने पूरा पीछे जाना है कि भाई सारे सिग्नल्स ठीक हैं लेकिन still USB is not working, तो उस केस में आप ये सप्लाई देखोगे और ये सप्लाई देखने के लिए इस कैपेसिटर पे चेक करोगे, है ना, इस कैपेसिटर पे ही चेक करोगे। नियरेस्ट तो यही है आईसीएच का या पीसीएच का, जब आगे हम पीसीएच की भी देख लेंगे।
तो आपने इस पर्टिकुलर पॉइंट पे देखना है कि 1.5 वोल्टेज अंडरस्कोर S0 जहां से भी आ रही है वहां से निकल रही है और इस पर्टिकुलर कैपेसिटर पे आ रही है कि नहीं आ रही है। अगर आ रही है, still USB is not working, तो क्या हो सकता है बताओ, जल्दी जल्दी बताओ।
इसके आगे इनके पास जवाब नहीं रहेगा।
नहीं आइडिया लगाओ, हम सिंपल सी बात है, इनपुट है ये, आगे यूएसबी हमारे नहीं चल रहे, तो हम क्या सोच सकते हैं, क्या हो सकता है? मोटी बुद्धि से हमने यही सोचना है कि भैया 1.5 वोल्टेज आ रही है, इसका इनेबल V S VCC USB PLL आ रहा है, आउटपुट काम नहीं कर रहा, तो ऑब्वियस ही बात है पीसीएच ही खराब है भैया, आईसीएच खराब है हमारी, यही सोचेंगे ना,
हम्म, जी सर।
क्योंकि हमने इनपुट तो चेक कर लिया और आउटपुट आउटपुट में भी कोई रुकावट नहीं है, तो हम मान के चलते हैं कि भैया हमारी आईसीएच में दिक्कत है और इस केस में या पीसीएच दिक्कत है।
जी सर।
इस केस में आप हीट अपना मशीन से उसको एक बारी के लिए हीट रीबॉलिंग नहीं करनी, भूल जाओ, रीबॉलिंग से कुछ नहीं होगा, सिर्फ हीट से ही काम चलता है, नहीं तो आपको नया ही लगानी पड़ती है। हाँ जी दुलाल जी बोलो।
सर पीसीएस अगर खराब होगा तो laptop तो ऑन ही नहीं होगा।
अच्छा जी, यही तू फिर दुलाल ऐसी बातें करता ना, फिर तू कहता है मेरी शादी कराओ। पीसीएच में मैंने बोला बहुत सारे कंट्रोलर्स हैं, पर्टिकुलरली एक कंट्रोलर खराब हो सकता है, बाकी तो चलेगा। आपने ऐसे laptop देखा नहीं जिसमें यूएसबी नहीं चल रहा लेकिन बाकी laptop चल रहा है? बोलो,
बहुत सारे ऐसे होते हैं पार्टिकुलर एक का चीज नहीं चलता, साउंड नहीं चलती, यूएसबी नहीं चलता।
हाँ सर।
समझे? इसमें पर्टिकुलरली एक आईसी है, उसके अंदर भी एक सर्किट ही तो है ना, उसका एक पर्टिकुलरली एक कंट्रोलर खराब हो चुका है, बाकी तो सर्किट उसका ऑन ऑफ करने का, साउंड चलाने का, ये चलाने का, वो चलाने का, वो तो सब ठीक है।
समझे सर। जी सर।
क्यों गुलाल?
जी सर। जी सर।
पीसीएच वो अलग खराब होता है, वो होता है पावर सीक्वेंस के अकॉर्डिंगली पीसीएच खराब हो गया, उसमें हमारा पीसीएच खराब है, उसको हम कहते हैं कि laptop ऑन नहीं हो रहा क्योंकि उसमें पावर सीक्वेंस के रिलेटेड जो उसका पावर मैनेजमेंट सेक्शन है वो खराब हो चुका है। समझे?